हेला फ्रेंड्स टेक्टी दीप पर आप सबका स्वागत है सो आप अगर 15,000 के अंदर एक बेस्ट रेज्मी का स्मार्टफॉन बाई करना चाते हो तो ये वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल होने मला है क्योंकि यहां पर मैं टॉप फाइब बेस्ट रेज्मी का स्मार्टफॉन के बाड़े में बात करने मला हूँ जो क्या था है 15,000 के अंदर एंद ये सभी डिवाइसेज, बिग डिस्पले, गेमिंग पोसेसर, मैक्सिमाम 6GB आफ रेम और पाउरफुल बैटरी, गुड केमेराज के साथ आता है सो वीडियो पर आगे बाढ़ने से पहले आप अगर चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना एंद इस वीडियो के लाइक कर देना सो 15,000 के अंदर यहां पर रेडमी का जो पहला स्मार्टफोन है यह है रेडमी Note 10T 5G इसका भी ओनलाइन मार्केट में प्राइस है 14,999 रुपीज सो इस प्राइस सेंज पर आप अगर एक 5G एंड गेमिंग स्मार्टफोन बाइक करना चाते हो तो इसे आप ट्राइक कर सकते हो क्योंकि यह डिबाइस 5G नेटवर्क एंड मीडिया टेक डाइमेंसिटी 700 5G पोसेसर के साथ आता है जो की मीडिया टेक का 7 नानो मीटर टेक्नोलोजी बेस्ट काफी आच्छा एंड गेमिंग पोसेसर है सो इस डिबाइस पर आप बहती बड़िया गेम पिले कर सकते हो इसे के साथ 4GB का RAM एं 64GB का स्टोरेज दिया गया है एंड ये डिबाइस रन करता है Android 11 and MIUI 12 के साथ सो इसका में अगर डिस्पेले की बात करूँ तो यहाँ पर 6.5 इंच का बिग IPS LCD डिस्पेले देखने को मिलता है एंड इसका जो डिस्पेले रिफ्रेसेट है यह है 90Hz सो आप बात करता हूँ इसके कैमेरा के बारे में तो इसका जो में कैमेरा है यहाँ पर टिपील कैमेरा सेटाप देखने को मिलता है 48MP, प्लस 2MP और 2MP एंड इस कैमेरा से आप 1080p, 30fps तक वीडियो रेकोर्डिंग कर सकते हो इसके साथ डिपाइस के फॉंट साइट पे 8MP का कैमेरा देखने को मिलता है एंड इससे भी आप 1080p, 30fps तक वीडियो रेकोर्डिंग कर सकते हो और यह डिपाइस 5000 एमेज बैटरी एंड 89 फास्ट जिंग के साथ आता है इसके साथ साइड माउंट एंड फिंगर पिन सेंसर, USB Type-C, 2.0 चार्जिंग पोट एंड ब्लुटूध फास्टेन 5.1, 3.5 mm अडियो जैक यह सब भी दिया गया है आप बात करता हूं नेक्स्ट डिवाइस के बारे में तो 15,000 के अंदर रेडिमी का इहां पाट जो नेक्स्ट डिवाइस है यह है रेडिमी Note 10 Lite इसका भी ओनलाइन मार्केट में प्राइस है 13,999 रुपीज इसका में अगर पोसेसर की बात करूं तो इसके साथ सिनापड्रागॉन 720G पोसेसर दिया गया है जो की क्वालकम का एक 8 नैनोमीटर टेइनलोजी बेस्ट पारफूल गेमिंग पोसेसर है इस डिवाइस पे भी आप बहुत ही अच्छा गेमपेले कर सकते हो इसके साथ 4GB का RAM और 64GB का स्टोरेज मिलता है एंड ये डिवाइस रन करता है Android 10 और MIUI 12 के साथ इसका में अगर कैमेरा की बात करूं तो इसके जो में कैमेरा है यहाँ पर Quad कैमेरा सेट आप देखने को मिलता है और इससे आप 1080p 30fps तक वीडियो रेकोर्डिंग कर सकते हो और फ्रेंड ये डिवाइस 5020 अमेज बैटरी और 18W फास्ट जिंक के साथ आता है इसके साथ 3.5 में मोडियो जैक, बुलूटूथ वासेन 5.0, USB Type-C 2.0, चार्जिंग पोट और फोन के साइट पे फिंगर पिंसें साथ देखने को मिलता है सो 15,000 के अंदर यहाँ पाँ जो नेक्स डिवाइस है यह है Redmi Note 10S इसका भी ओनलाइन मार्केट में प्राइस है 14,999 डूपीज सो यह डिवाइस 4G Network and 6.40 इंच का M.O.E.D. डिस्पले के साथ आता है इसके साथ डिवाइस के फॉन्ट साइट पे गोडिला ग्रास्तिरी का पोटेक्शन देखने को मिलता है इसका मैं अगर पोसेसर की बात करूँ तो यहाँ पर Mediatek लिए G95 पोसेसर दिया गया है जो कि एक Mediatek का 12 नामीटर टेग्नोलिज बेस्ट मीड रेंज अंड गेमिंग पोसेसर है इसके साथ 6GB का RAM और 64GB का स्टोरेज मिलता है एंड ये डिवाइस रन करता है Android 11 and MIUI 12 के साथ इसका मैं अगर कैमेरा की बात करूँ तो इसका जो में कैमेरा है यहाँ पर तगड़ा कैमेरा दिखने को मिलता है 64MP, 8MP, 2MP and 2MP एंड इस कैमेरा से आप 4K 30PS तक वीडियो रेकोर्डिंग कर सकते हो इसके साथ इसके font side पे 13MP का कैमेरा दिखने को मिलता है एंड इससे आप 1080p 30PS तक वीडियो रेकोर्डिंग कर सकते हो और ये डिवाइस 5000 image battery and 33W fast charging के साथ आता है इसके साथ side mountain, fingerprint sensor, USB, type C, 2.0 charging port, Bluetooth version 5.1 and 3.5 mm audio jack ये सब भी देखने को मिलता है सो 15,000 के अंदर यहाँ पाच जो next device है ये है Redmi 10 Prime इसका भी online market में price है 14,499 रुपीज सो ये device 4G Nato Arcan 6.5 इंच का big IPS LCD display के साथ आता है इसके साथ इसका जो display refresh rate है ये है 90Hz सो इसका जो picture quality है काफी बढ़िया देखने को मिलता है और डिबाइस के font पे Gorilla Glass 3 का protection दिया गया है सो इसका मैं अगर processor की बात करूँ तो यहाँ पर MediaTek Helio G88 processor देखने को मिलता है जो कि एक MediaTek का 12 nanometer technology based mid-range gaming processor है इसके साथ 6 GB का RAM और 128 GB का storage दिया गया है और ये device रन करता है Android 11 and EMA UI 12.5 के साथ सो इसका मैं अगर camera की बात करूँ तो इसका जो main camera है यहाँ पर quad camera setup देखने को मिलता है 50MP plus 8MP plus 2MP and 2MP और इस camera से आफ 1080p 30fps तक video recording कर सकते हो इसके साथ इसके font site पे 8MP का camera देखने को मिलता है और फ्रेंड्स ये device powerful 6000 image battery and 18 watt fast charging के साथ आता है इसके साथ side mountain finger pin sensor USB type C 2.0 charging port और बुल्टूद भास्टेन 5.1 3.5 mm audio jack ये सब भी दिया गया है so 15,000 के अंदर Redmi का यहाँ पाद जो next device है ये है Redmi 9 power इसका भी online market में price है 13,499 डूपीज so ये device 4G network and 6.53 inch का big IPS LCD display के साथ आता है इसके साथ इसके font side पे Gorilla Glass 3 का protection देखने को मिलता है और इसका में अगर processor की बात करूँ तो यहाँ पार Snapdragon 662 processor दिया गया है जो कि एक Qualcomm का 12 nanometer technology based mid range और gaming processor है और इस device पे भी आप medium frame rates पर अच्छा gameplay ले कर सकते हो इसके साथ 6 GB का RAM और 128 GB का storage दिया गया है और इस device रन करता है Android 10 and MIUI 12 के साथ so इसका में अगर camera की बात करूँ तो इसका जो main camera है यहाँ पर quad camera setup देखने को मिलता है 48MP, plus 8MP, plus 2MP and 2MP और इस camera से आप 1080p, 30fps तक video recording कर सकते हो इसके साथ इसके font side पे 8MP का camera देखने को मिलता है और इससे भी आप 1080p, 30fps तक video recording कर सकते हो और इस device 6000 image battery and 80 not fast charging के साथ आता है इसके साथ phone के side पे finger pins अंसर, USB Type-C 2.0, charging port, Bluetooth 1.5.0 यह सब भी दिया गया है So friends, 15,000 के अंदर यह सभी device अपने price के सब से खुद का value provide करता है और unique design and features के साथ आता है और इन में से आप अगर किसी को buy करना चाते हो तो description में link है उहाँ से जाकर इसे आप check out कर सकते हो और ऐसा ही वीडियो देखने के लिए मेरे चानल को subscribe करके bell icon को दवा देना और इस वीडियो के लाइक कर देना